स्वागत है आप सभी का कहानी केंद्र में। अब आप सुनेंगे हरिशंकर परसाई जी की लिखी हुई एक व्यंग्य रचना, Tisre Darze Ke Shraddhey. बुद्धिजीवी बहुत थोड़े में ही संतुष्ट हो जाता है। उसे पहले दर्जे का किराया दे दो ताकि वो तीसरे में सफर करके पैसा बचा ले। एक आध माला पहना दो, कुछ श्रोता दे दो और भाषण के बाद थोड़ी तारीफ, वो मान जाता है इतने में। मैं भी विश्वविद्यालय में भाषण देकर संतुष्ट था। उस शहर से 20 मील इधर के स्टेशन से मैं तीसरे से पहले दर्जे में आ गया था, जिससे मेजबानों को बुद्धिजीवी को तीसरे दर्जे से उतारने की शर्म न झेलनी पड़े। मैं दरवाजे पर हैंडल पकड़े तब तक खड़ा रहा जब तक उन्होंने मुझे देख नहीं लिया। ऐसा हो चुका है कि स्वागतकर्ता मुझे पहले दर्जे में तलाश कर रहे हैं और मैं चुपचाप तीसरे दर्जे से उतरकर उनका इंतजार कर रहा हूं। जब वे मिलते हैं तो दोनों पार्टियों को शर्म महसूस होती है। वे सोचते हैं कि थर्ड क्लास ये को बुला लिया है और मैं सोचता हूं इन्होंने मुझे पकड़ लिया। कभी मौका मिला तो नजर बचाकर प्लेटफॉर्म पर तीसरे दर्जे के सामने से सरक कर पहले के सामने आ जाता हूं और फिर बाबू को टिकट इस तरह देता हूं कि मेजबान जान ना सके कि वो तीसरे दर्जे का है। श्रद्धेय के भी दर्जे होते हैं। तीसरे दर्जे का श्रद्धेय प्रेरणा नहीं देता, वो शर्म देता है। गांधी जी की बात अलग थी, वे तीसरे को भी पहले दर्जे की महिमा दे देते थे। हम तो पहले दर्जे में बैठकर भी तीसरे की हीनता अनुभव करते हैं। संत और बुद्धिजीवी में यही फर्क है। मुझे विशेष सावधान रहना पड़ता है। पाठ्यक्रम में आ गया हूं, कोर्स का लेखक हो गया हूं। कोर्स का लेखक वो पक्षी है जिसके पांव में घुंघरू बांध दिए गए हैं, उसे ठुमक कर चलना पड़ता है। ये आभूषण भी हैं और बेड़ियां भी। रॉयल्टी मिलने लगती है तो जी होता है कि सत साहित्य ही लिखो जिससे लड़के लड़कियों का चरित्र बने। उसे आचार्यगण तुरंत गले लगा लेंगे। परेशानी यही है कि सत साहित्य कुल आठ दस वाक्यों में आ जाता है, जैसे सत्य बोलो, किसी को कष्ट मत दो, ब्रह्मचर्य से रहो, पराई स्त्री को माता समझो, आदि आदि। एक तो बुद्धिजीवी, फिर कोर्स का बुद्धिजीवी। मुझे विशेष सावधान रहना पड़ता है। कितना ही प्रखर बुद्धिजीवी हो, अगर तीसरे दर्जे से उतरता हुआ देख लिया जाता है तो उसका मनोबल घट जाता है। तीसरे दर्जे से उतरा और बुद्ध नहीं अबुद्ध, शाकाहारी होटल में ठहरा बुद्धिजीवी आधा बुझ जाता है। मैं मनोबल बनाए रखने के लिए पंद्रह बीस मील पहले तीसरे से पहले दर्जे में आ जाता हूं और पेट चाहे पचा ना सके अच्छे मांसाहारी होटल में ठहरता हूं। पहला दर्जा और गोश्त बुद्धिजीवी को प्रखर बनाते हैं। लौटते में मैं तीसरे दर्जे में यह कहकर बैठ जाता हूं कि पहला दर्जा रात को असुरक्षित रहता है। यही बुद्धिजीवी की मिश्रित अर्थव्यवस्था है, जो देश की मिश्रित अर्थव्यवस्था के अनुरूप ही है। देश के प्रति बुद्धिजीवी बहुत जागरूक है। वो पहले दर्जे से उतरता और तीसरे में चढ़ता।
मेरे भाषण का विषय था आजादी के 25 वर्ष। सामने लड़कियां बैठी थीं जिनकी शादी बिना दहेज के नहीं होने वाली थी। बैल की तरह मार्केट में उनके लिए पति खरीदना ही होगा। वर का बाप जचकी तक का खर्च जोड़ कर ले लेगा। स्त्री के लिए अभी भी पत्नी के पद पर नौकरी सबसे सुरक्षित जीविका है। और लड़के बैठे थे जिन्हें डिग्री लेने के बाद सिर्फ सिनेमा घर पर पत्थर फेंकने का काम मिलने वाला है। आजादी के 25 वर्षों का यही हिसाब है। पर पिछले दो वर्षों से कहा जा रहा है कि देश में क्रांति हो रही है। बुद्धिजीवी इसे समझें और इस प्रक्रिया में सहयोगी बने। बुद्धिजीवी को क्रांति की बात करने में क्या लगता है? वो सारा गुस्सा सरकार पर उतार देता है। इससे वाहवाही मिलती है, वो साहसी कहलाता है, लोकप्रिय होता है, मगर ये छद्म क्रांतिकारिता है। ऐसा लेखक सरकार पर नाटकीय हमले करके सारी क्रांति विरोधी बुर्जुआ ताकतों को बचा लेता है। इस तरह वो बुर्जुआ समर्थक हो जाता है। लुकाच का तो यही निष्कर्ष है। मांग है तो मैंने क्रांतिकारिता की बात की। तीन, पहले दर्जे का किराया और पेट में मुर्गा बुद्धिजीवी को क्रांतिकारी बना देता है। मुर्गा दिन में सबसे पहले क्रांति का आह्वान करता है, क्रांति की बांग देता है और फिर घोड़े पर दाने बिनने लगता है। भारतीय बुद्धिजीवी का भी यही हाल है। क्रांति की बांग, घोड़े पर दाने चुगना और हलाल होने का इंतजार करना। यूं दूध और कलाकंद खाने वाले नहीं, सेवन करने वाले भी अपने को क्रांतिकारी बुद्धिजीवी कहते हैं, पर मैं नहीं मानता। लौटने के लिए स्टेशन पहुंचा तो टहलते हुए सोचने लगा, इन 25 वर्षों ने क्या दिया? इस समय मेरी क्या चिंता है? क्या मैं क्रांति की बात सोच रहा हूं? नहीं, मुझमें यात्रा की घबराहट है, बर्थ की घबराहट है। मैं बार बार टिकट निकाल कर देखता हूं, आज का ही है, कहीं जाली तो नहीं है, रिजर्वेशन सही है कि नहीं, कोई भरोसा नहीं। मुझे गाड़ी के समय की चिंता है। मैं चिपका हुआ टाइम टेबल देखता हूं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि गाड़ी निकल गई हो। टाइम टेबल देखता हूं, पर मुझे इस पर भरोसा नहीं, यह पुराना भी तो हो सकता है। मैं वहीं खड़े बाबू से पूछता हूं, वो कहता है, आपने अभी तो वो चिपका हुआ टाइम टेबल देखा है। मैं कहता हूं, चिपके का क्या भरोसा? 25 सालों से क्या क्या नहीं चिपका है इस देश में। संविधान के निर्देशक सिद्धांत चिपके हैं, पर अमल नहीं। चिपका है गांधी जी का वाक्य, स्वराज्य में हर औरत का आंसू पोछा जाएगा। मगर यह तय नहीं हो पा रहा है कि रुला कौन रहे हैं। पचपन करोड़ के हाथों में एक एक रुमाल दे दिया गया है कि लो, एक दूसरे के स्वराज्य के आंसू पोंछो। चिपके कागज का क्या भरोसा। समाजवादी ढंग का नारा चिपका था, पर काम सब बेढंगा हो रहा था। फिर जनतांत्रिक समाजवाद चिपक गया, फिर समाजवाद चिपका, अब गरीबी हटाओ चिपका है, मगर कीमतें बढ़ रही हैं। चिपके कागज का कोई भरोसा नहीं रह गया।
बाबू मुझे गाड़ी का समय बताता है, पर मैं एक बाबू पर भरोसा नहीं करता। एक पर भरोसा करके नागपुर में भुगत चुका हूं। उसने कहा था कि ये गाड़ी बैतूल रुकती है, पर बाद में मालूम हुआ कि नहीं रुकती। मैं दूसरे बाबू से पूछता हूं, थोड़ा आश्वस्त होता हूं। मैं अब काले तख्ते पर देखता हूं, लिखा है राइट टाइम। मुझे भरोसा नहीं होता, कल का लिखा हो और मिटाया ना गया हो, या कोई और गाड़ी राइट टाइम हो लेकिन लिख इसके सामने दिया गया हो। मैं फिर दो बाबुओं से पूछता हूं जो कहते हैं कि गाड़ी राइट टाइम है। फिर भी मुझे भरोसा नहीं होता। गाड़ी समय से पहले भी आ सकती है और लेट भी। अब मुझे समय की चिंता लग गई है। रेलवे की घड़ी का भरोसा नहीं, महीनों बंद पड़ी रहती है ये घड़ियां। अपनी घड़ी देखता हूं पर उस पर भी मुझे भरोसा नहीं, पता नहीं कब चाबी दी। फिर इन घड़ियों का कोई ठिकाना है? मैं एक दो लोगों से समय और पूछ लेता हूं। अब मैं प्लेटफॉर्म पर खड़ा गाड़ी का इंतजार कर रहा हूं। मैं जानता हूं गाड़ी पूर्व से आती है, पर मैं पश्चिम की तरफ भी देखता हूं। दोनों तरफ से गाड़ी का इंतजार करता हूं। कोई ठिकाना नहीं, पूर्व से आने वाली गाड़ी पश्चिम से भी आ सकती है। सोचता हूं मुझे ये क्या हो गया है, इतना अनिश्चय, इतना अविश्वास। क्या आजादी के 25 वर्षों ने यही अनिश्चय और अविश्वास की मानसिकता दी है हमारी पीढ़ी को, और यही हम आगामी पीढ़ी को विरासत में दे रहे हैं। जिस रास्ते पर चल रहे हैं वो समाजवाद मार्ग है, पर ले कहीं और जा रहा है। महात्मा गांधी मार्ग पर सारे ठग रहते हैं। रविंद्र मार्ग पर बूचड़ खाना खुला है। परीक्षा में कोई बैठता है और पास दूसरा हो जाता है। सारे देश में शक्कर के दाम दो रुपए किलो निश्चित किए गए हैं, पर इस घोषणा के बाद ही उसका दाम चार रुपए से बढ़कर सवा चार रुपए हो जाता है। सहकारी दुकान के सामने कतार लगी है और पीछे के दरवाजों से चीजें कालाबाजारी में चली जा रही हैं। क्षेत्र में काम कोई करता है और टिकट दूसरे को मिल जाती है। हम किसी को महान भ्रष्टाचारी घोषित करते हैं और वो सदाचार अधिकारी बना दिया जाता है। अनिश्चय और अविश्वास। दवा की शीशी पर नाम सही है, पर पता नहीं क्या खा रहे हैं। हनुमान भक्त मेरा एक मित्र कहता है, अब आदमी पर भरोसा नहीं रहा, कुछ निश्चित नहीं है। अब तो हनुमान जी से प्रार्थना करते हैं कि अब के जब राम के काम से गंधमादन जाओ तो हमारे लिए भी पेचिस की दवा लेते आना। गाड़ी आती है। Tisre Darze Ke Shraddhey जब अपनी सुरक्षित बर्थ पर जाते हैं तो देखते हैं कि वहां कोई दूसरा बिस्तर फैला रहा है।